असलाम अलेकम आज हम मसालेदार चटपटी चिकन बना रहे हैं जो के बहुत ही जाकेदार है सबसे पहले हमने चिकन को मेरिनेट करना है दही डालेंगे आदा कप नमक डालेंगे बन एन हाफ टी स्पून या वन टी स्पून डालें अगर जरूरत हो तो बाद में और भी डालें लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे दो टी स्पून काली मिर्च का पाउडर डालेंगे वन फोर्थ टी स्पून धनिया पाउडर डालेंगे 1 टीस्पून जीरा पाउडर डालेंगे 1 टीस्पून हल्दी डालेंगे 1 दाध़ टीस्पून सॉंफ का पाउडर डालेंगे 1 फोर्थ टीस्पून हरी लाइची का पौडर डालेंगे 1 फूर्थ टीस्पून सिन्मिन का पौडर डालेंगे 1 फूर्थ टीस्पून लॉंग का पौडर डालेंगे 1 फूर्थ टीस्पून और जाइफल का पौडर डालेंगे 1 फूर्थ टीस्पून यह हमने जिंजर गार्लिक पौडर लिया है एक टी स्पून और वन फॉर्थ टी स्पून हमने मस्टर्ड पौडर लिया है लेमन जूस लिया है वन टी स्पून या आदा लेमन कर ले कसूरी मेथी ली है आद़ टी स्पून इन सारे मसालों को हमने चिकन में अच्छी तरह से मिक्स कर देना है चिकन को हमने आद़ गेंटे के लिए मैरिनेट करना है बहुत जाइकेदा जटपटी चिकन तैयार हो जाती है अब हमने चिकन को आदे खेंटे के लिए मेरीनेट करना है चिकन को हमने मेरिनेट करना है आदे घंडे के लिए मसालों को हमने चिकन में अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है प्यास चॉप मीडियम दो अधर जिंजर गारलिक हमने 1-1 टी स्पून लिया है जिनको हमने बारिक चॉप कर लिया है कुकिंग ओल लेंगे 4-5 टेबल स्पून ट्रमाटर लेंगे 2 अधर जिनको हमने चॉप कर लेना है कोकोनट मिल्क लेंगे 1-2 कप ट्माटर प्यूरी लेंगे 2 टेबल स्पून लेमन जूस लेंगे 1 टेबल स्पून हरा थनिया गार्निश के लिए कटा हुआ आदा कप हरी मिर्चे नेंगे 2 अधर जिनको हमने बारीक काट लेना है पैन हमारा गरम हो चुका है सबसे पहले हमने कुकिंग ओल डालना है 5 टेबल स्पून या आदा कप डाल लें ये आपकी मर्दी है अब हमने पैस डाल देने हैं दो अधर मीडियम साइस के लिए है पैस को हमने गोल्डन करना है आपको हमने मीडियम से थोड़ा से तेज रखना है और पैस को हमने गोल्डन कर लेना है प्यास हमारा गोल्डन हो चुका है अब हमने इसमें लसन और अद्रक चॉप डाल देना है एक टेबल स्पून लसन अद्रक को हमने दो मिनट तक फ्राइक करना है प्यास के अंदर तक एची तरह से लसन और अद्रक की खुश्बू आ जाए अब हमने इसमें टमाटर डाल देने है चॉप किये हुए वीडियम साइज के दो अदर साथ ही हमने टमाटो प्यूरे डाल देनी है दो टेबल स्पून यह थोड़ी सी ज़्यादा ले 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 अब टमाटरों को हमने 5-6 मिनट तक इसी तरह फ्राई करना है जब तक टमाटर जो है यह मेल्ट हो जाए और फुकिंग वही लालादा हो जाए अची तरह से टमाटरों को हमने भूंग देना है तमाटरों को हमने 6-7 मिनट तक अची तरह से प्राई कर लिया है अब फुकिंग वही लालादा हो ज़िया है अब हमने इसमें चिकन डाल देनी है साथ ही हमने हरी मिर्चें डाल देनी है दो अधत बारी चॉप की हुई अब हमने चिकन को 7-8 मिनट तक ढूंग लेना है जब तक चिकन का कलर थोड़ा चेंग हो जाए और चिकन का पानी देना यह फुष्ट हो जाए आपको हमने भूआ सा मीडियम से तेज रखना है अब हम चिकन को भूं लेते हैं चिकन को हमने अच्छी तरह से भूं लिया है कुकिंग और बलादा हो गया है अब हमने इसमें पानी डाल देना है एक कप हमने इसमें पानी डाल देना है पानी डाल कर निक्स कर देंगे अब आग को हमने थोड़ा सा हल्का करना है मीडियम से और इस पर हमने ढखना लगा देना है 15-20 मिनट तक पका लें जब तक चिकन यह है यह गल जाए चिकन को हमने तकरीबन 20-25 मिनट तक पकाया है चिकन हमारी अब बिल्कुल गल चुकी है चिकन को हमने मिक्स कर देना है अब हमने इक में गले कोकोनट मिल्क डाल देना है आदा कप, साथी हमने लेमन जूस डाल देना है, 1 टीस्पून यह वन टेबल स्पून, यह आपकी मर्दी है, इतना खटा पसंद करें, उतना ही डाल लें, अब हमने चिकन को मिक्स कर देना है, और 6-7 मिनट तक हमने चिकन को इसी तरह से पकने देना है, अब हमने इस पर ढकना बस इसी तरह से चिकन को हम पकने देंगे लिख कोकोनट मिल्क-डाल चार से पांच मिनाट तक पतरीन है बे helping झाइका है अब आप इस में नमक टेस्ट कर लें चट्पटी तरसाम जब मुसले hara dhani neskamente कर देंगे अब हमारी बहुत ही मज़ेदार चटपटी चिकन तयार है आप भी बनाएए, खुद भी खाएए, सब को खिलाएए, अला हाफिज अला हाएए, अला है, अला हैं, कि वाला हैं, ऐसे दुद अला हैं, कि लोगहा है हा ts बनाए याएए झाल झाल